विजयता टीम कौन सी टीम थी टीट्वेंटी वल्लकप दोहचोबीस में विजयता टीम का नाम आपको कमेंड़ बताना है जै हिंदिश्टडी बसीरा की नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत चैनल पक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो था उसी तरह से अगस्त महिने में इस तरह से इंपोर्टेंट प्रस्णों का हम लोग ने एंसी को लगाया था किया था त्यक्पिस किया था उसी तरह सेप्टेंबर महिने का भी इसक्स कॉस्ट और कि 86 86 कोशन का MSQ video upload हो चुका है MSQ के फॉर्म में जो करेंड आफेर्स हम लोगर डेली करेंड अफेर्स में सप्निम्बर महीने के पढ़ा है तो डेली का जो पढ़ा ता एक जगा collection करके important MSQ के form में upload हो चुका है उसे टेस्स लगाई यह टेस्स के form में है और MSQ के form में कम्प्रिट देखिए वीडियो कितने important video बने हुए हैं बहुत important प्रश्नो का collection है बहुत important बहुत important बहुत को से circuit क्या गिया है सबस्याई करते हैं आज का current affairs आज सारदिय नौराथर का पहला दिन है मता सहल पुत्री के ध्यान करते हुए आज का वीडियो start करते हैं आप सब को नहोराथनी के धेर सारी सुबक्तामुना ही पहला है मूझा सिकें मूझा घोटाला क्या है मूझा को फूल फूरो मोटा मैसूर आरबन डिफलिमेंट ऑफूरेटелен इसमें गोटाला हुआ है किसी राजी संबंद है कर्नाटक राजे से कर्नाटक राजे के सिद्ध जो सीए में चिप मिनिस्टर है मुख्य मंतरी है सिद्धर मैया इनके उपर यह आरोप लगा है और वहां के हाई कोट ने इनके उपर लोकायूत जाज की अनुमती दे दी है मंजूरी जाज करने की अनुमती दे दी है किसी राजी संबंद है कर्नाटक कार्ये से संबंद है कर्नाटक के बारे थोड़ा एक समझ लेते हैं करनाटक का जो बिधान वंडल है यह द्वी सदनिया है बाई कैमरल है दो सदन है यहां बिधान सभा और बिधान परिशत यह दो सदन है तो बिधान सभा कितनी सीटे हैं बिधान सभा 224 सीट है बिधान सभा की करनाटक में बिधान परिशत की कितनी सीट है 75 सीट है लोग सभा की करनाटक में लोग सभा की सीट कितनी है तो 28 सीट है लोग सभा की 28 सीट है और राज सभा की सीट करनाटक में 12 सीट है तो यह complete है मुड़ा स्केम करनाटक राजे से संबंदी है इ21 नाम भी पताने के कोशिच कीजिएगा जरूर कीजिएगा npcci center of xilain यह एक न गलूरूरु में करनाटक में स्टार्ट किया गया है यह ट्रेंग सेंटर है जो नए खिलाड़ी होंगे उनको अच्छे तरह से नए कि मोडन तरीके से नए सुविधाओं के साथ उनको ट्रेंड किया जाएगा इससे सेंटर पे BCCI का है Center of Excellence इसका नाम रखा गिया है National Cricket Academy है चलिए next point पे चलते हैं next point है राजमाता, गौमाता का दर्जा दिया गया है देशी गाए जो महरास सरकार द्वारा देशी गाए होती है देशी गाए को राजमाता, गौमाता का दर्जा दिया गया है देशी गाएं को सरक्षित करने के लिए सरक्षित करने के लिए ये दर्जा दिया गया है महरास सरकार द्वारा चलिए next point पे चलते हैं next point है इसको पहले समझ लेते हैं कल हम लोगों ने पढ़ा था महतमा गांधी का महतमा गांधी जी का जन्म दिन था और दौरावध तृसाष्तिया अहिंसा डिवस मना जाता है। इसकी सुरुआत कब की गई थी तो इसकी सुरुआत दो हजर साथ में की गई थी। किसके दोरा इंटीड नेशन जनरल इसेम्बली दोरा। 2007 में पहली बार, 2007 में 2 अक्टूबर को मनाई गया था पहला अंदराश्टी अहिंसा दिवस, और इसकी घोसना कब की गई थी, तो 2007 में ही 15 जून को, 15 जून को United Nation General Assembly द्वारा इसकी घोसना की गई थी, 2007 में 15 जून को कि 2 अक्टूबर को, परतेकवर 2 अक्टूबर को महात्मा गांदी के जर्म दिवस के आउसर पर अंदराश्टी अहिंसा दिवस मनाई जाएगा, 2007 से यह दिवस मनाई जा रहा है, नेक्ट पॉइंट पे चलते हैं, नेक्स पॉइंट है, उदय निदी स्टालिन, ये कौन है, तो इनको तमिलाडू का, उदय निदी स्टालिन को तमिलाडू का डेपूटी चेप मिनिस्टर निक्ट किया गिया है, ये उप मुख्यमंत्री बन गए तमिलाडू के ये कौन है उदे निदी स्टालिन तो वही बरतमान में जो तमिलाडू के मुख्यमंत्री है M के स्टालिन उनके ही पुत्र है यानि ये पिता और पुत्र दोनों ही मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री बन गए है तो आप लोग आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो जरूर देख लिएगा 86 वीडियो का कंप्लीट एम सी क्यूं की फ़र में इंपोर्टेंट प्रशनों का कलेक्शन है इसे टेस्ट को लगाई एक कमेंट जरूर बताईएगा कि यह वीडियो कितने नेक्ट पॉंट है सौथ एसकी फुटबॉल फेड्रेशन यानि के साफ एस डवला फूर्च फूटबॉय फूटबॉल फेड्रेशन इसका आयौजर कहां किया इसका इन बुटान में किया गया है बीजेता टिम कौन सी है फूटबाल फडरेशन साफ के बीजेता टिम कौन सी है तो भारत है भारत नहीं किसे हराया है बंगला देश को हरा दिया द जीरोorns से भारत भांगलादेस को हराया है विजेटार्टीम भारत है उप विजट्यार्टीम बंगलादेस इसके फृइनल का फार मैज का ऐवजन थिम्फू के चाम लिमठांग स्टेडियम में किया गया था भूतान के हीज़ा सृ sensitive में किया गया था भूतान की का राष्ट्य खेल क्या है भुटान का राष्ट्य खेल आर्चरी है इसे ध्यान रखिएगा भुटान का राष्ट्य खेल आर्चरी है पकिस्तान का राष्ट्य खेल होक्की है नेपाल का राष्ट्य खेल वोलीबॉल है जिसे कि पहले दांटी बियोंबा कहा जाता था स्रिलं न्यपाल का राष्टे खेल किया है क把ड़ी बंगलास्ट कर राष्ट खेल स्रीलंका का राष्ट खेल भी बड्ली बोल नेपाल का वोली बॉल रांत गो रभी कंट्री उनके बारे इस से नेवृ किसी स्टेट के बारे पढ़ेंगे तो कोसिस करूंगा मैं कि उस स्टेट का उस कंट्री का मैं राश्ट खेल आपको बताता चलू इससे क्या होगा रोज अगर हम लोग सुनेंगे तो हमें हमारे दिमाग पर छप जाएगा और निकलेगा फिर नहीं फिर उस तरह से एक प्रस् वेस्ट इंडिज के क्रिकेटर है इनकी आत्मकता है लारा दा इंगलेंड क्रोनिकल्स इन्हों ने इसे पब्लिस किया चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट है स्वक्च भारत अभियान इसके दस साल पूरे हो गये हैं तिससे शुरुआत कब की गये थी दूअक्टुवद्ध दोहजच चाउदा को स्वक्च भारत अभ्यान के सुरुआत दोहजच चाउदा में नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट है पहला खोखो वर्ड कप का यजन दोहज़ार पचीस में क्या जाएगा इसके मेजमानी की देश को मिली है तो मेजमानी भारत को मिली है भारत मेजमानी करेगा पहला खोखो वर्ड कप दोहजर पचीस में जिसमें कि महिला पुरूश दोनों ही टीम में पाटिसिपट करेंगी चलते हैं माद दूर्गा अभियान हर घर दूर्गा अभियान के तहट माद दूर्गा अभियान तो लड़क्यों को सारीय को मानसी रूप से मजबूत बनाने के लिए इस अभ्यान को शुरू किया है समाज में हम अभी सुन रहे हैं बहुत सारे हमेशा से न्यूज कुछ न कुछ हर एरिया में कि लड़कियों के साथ बाहर जो काम करने जाती है उनके साथ अभधर बेवार अलग बोलने में भी नहीं बनता है उस तरह का बेवार क्या जा रहा है उसलिए इनको सारीरी ग्रूप से और इससे इस्तितियों से निपटने के लिए उनको बियोद करने के लिए लेड़कियों महिलाओं को सारीरी को मांसिक रूप से मजूद बनाने के लिए माध दुर्गा अभियान को सुरू कि आगि यानकि दूर्गा मातला की तरह वह भी मजबूत हो जड़ुरत पढ़न सबसे 27,000 रन बना लिया है रिकॉर्ड किसका तोड़ा है सचिन तंदूलकर का सचिन तंदूलकर जी ने 625 पारियों में 27,000 बना लिया था प्रंद बिराट कोहली ने 594 पारी में 27,000 बना लिया है तो सचिन तंदूलकर जी का रिकॉर्ड इसने इन्होंने तोड़ा है बिरा पॉइंट करनों समझेंगे नौवा संस्करन ICC महिला T20 वर्ल कप की शुरुवात अगाज हो चुकी है तीन अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है 20 अक्टूबर 24 तक चलेगे यानि कि 20 अक्टूबर को यह फाइनल मैच खेला जाएगा T20 महिला T20 वर्ल कप दोःचोवीस का यह लिए अगिला किया जा रहा है किया रहा है passionate अरब अमिरात में कि यह बंगलादेस में होना था बंगलादेश में 24 महिला 2020 वर्लकप का जो बंगलादेश में होना था प्रंदु बंगलादेश में अभी जवर्जदस्त भ्यानेक रूप से राजनितिक उतल पुतल की स्थिति बनी हुई है तो उसके कारण से इसको अस्तानंद्रित करके उनाइटेड अरब अमिरात में कर दिया गया है उनाइटेड अरब अमिरात में किया जा रहा है दुबई और सार्जा में उनाइटेड अरब अमिरात के ही अमिरात हैं दुबई और सार्जा वहां यहां किया जा रहा है तो देस्वां ICC महिला T20 World Cup 226 का आउजन कहां किया जाएगा तो इंग्लेंड में किया जाएगा और देस्वां ICC पुरूष T20 World Cup 226 का आउजन स्रिलंका और इंडिया कर रही है सभी रूप से इंडिया और स्रिलंका करेगी 226 में 24 पुरूष जो नौवा संस्क्रान था 9 एडिशन था ICC पुरूष T20 World Cup 226 का आउजन कहां हुआ था तो वेस्ट इंडिज और इंडिज और इनाइटेड स्टेट ऑप अमेरिका यानि कि USA वेस्ट इंडिज और USA ने स्वेंग्त रूप से इसे किया था ता विजयता टीम भारत रही थी विजयता टीम के नाम आपको कमेने बताना है चक्स पसंद आया होका आज़क लेगतना ही मिलते हैं पी नए वीडियो में तब तक जै हिंद सुपर है मस्त रहें धन्यवाद फीर से एक बार आप सभगे को नवरात्री के ठेर सारी शुप कमनाये हमें मता सैल पूत्री बांसी भार से स्भगता परदान करें और आप सभी सभलता परदान परदान करें इसी आसार उमीद के साथ मिलते हैं नई वीडि לי धन्यवाद जय हिंद जय मातादी